21 नवंबर, यानी कि 21 नवंबर को मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष world fisheries day. प्रत्येक वर्ष विश्व मत्स्य दिवस के रूप में मनाया जाने वाला 21 नवंबर। अगर हम बात करें विश्व मत्स्य दिवस की, तो ये कब बनाया गया, क्यों मनाया जाता है, कहां पर है विश्व मत्स्य संगठन का मुख्यालय, विश्व का प्रमुख राष्ट्र जो मत्स्य का उत्पादन करता है, भारत का कौन सा ऐसा राज्य है जो फिशरीज के उत्पादन के लिए जाना जाता है, राजस्थान की स्थिति क्या होगी, तो आज इस world fisheries day के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो आइएगा देखिएगा, प्रत्येक वर्ष 21 नवंबर को हम क्या मनाते हैं, तो देखिएगा विश्व मत्स्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगर हम बात करें कि पहला विश्व मत्स्य दिवस कब मनाया गया, तो ध्यान रखना प्रथम विश्व मत्स्य दिवस 21 नवंबर 2015 को 2015 को प्रथम world fisheries day के रूप में मनाया गया। देखिएगा अलग-अलग देशों में मछुआरों के संगठन हैं और ये मछुआरा संगठन इस दिन को सेलिब्रेट करते हैं। तो ध्यान रखना world fisheries day को सेलिब्रेट क्यों किया जाता है, कारण क्या है। अगर इसके कारणों की हम बात करें तो इसके मुख्य कारण जिसको कह सकते हैं, पहला स्वच्छ पारिस्थितिकी निर्माण, यानी कि पारिस्थितिकी इकोलॉजी सिस्टम कैसा हो, तो स्वस्थ पारिस्थितिकी निर्माण होना चाहिए, स्वच्छ पारिस्थितिकी, ठीक है। तो ये ध्यान रखना स्वच्छ पारिस्थितिकी। इसके बाद में स्वच्छ समुद्र या सागर जिसे हम कह सकते हैं, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। स्वच्छ जिसको कह सकते हैं स्वच्छ सागर। और तीसरा स्वस्थ पर्यावरण, यानी कि इन तीनों आपके ये जो तीन हमारे मुख्य बिंदु है, आपके क्लीन इकोलॉजी और नेट क्लीन हमारे जो आपके सागर है, समुद्र है और स्वस्थ पर्यावरण, इन तीन बिंदुओं को लेकर के प्रत्येक देश जो है अपने वहां के नागरिकों को जागरूक करने के लिए अलग-अलग प्रकार की रैलियां, पोस्टर विमोचन का कार्य करता है। ये तीन मुख्य इसके उद्देश्य हैं, इसलिए मनाया जाता है world fisheries day. देखिएगा हम मना रहे हैं इस बार 2023 में 21 नवंबर को world fisheries day. इसकी थीम क्या है, तो देखिएगा 2023 2023 world fisheries day की थीम, तो इसकी थीम क्या है? तो इसकी थीम है मत्स्य पालन, मत्स्य पालन, मत्स्य पालन तथा जलीय कृषि संपदा, जलीय कृषि संपदा का जश्न मनाएं, जश्न मनाएं। देखिएगा पहली बार जो मनाया गया था 2015 में, और उसी दिन वर्ल्ड फिशरीज ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की गई। और इसका मुख्यालय आपको जानकर के बड़ा अच्छा लगेगा कि इसका मुख्यालय कहाँ है, भारत में। तो ध्यान रखना, विश्व मत्स्य संगठन, विश्व मत्स्य संगठन, इसका जो हेडक्वार्टर है आपके, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली में। और इसकी स्थापना कब हुई? तो वर्ष 2015 में इसकी स्थापना की गई। अब अगर हम बात करें विश्व में मछली उत्पादन का सिनेरियो, तो वर्ल्ड फिशरीज के प्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो ध्यान रखना, fisheries statistics at a glance 2022 की रिपोर्ट के अनुसार भारत सरकार के आपके फिशरीज और एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट के अनुसार अगर हम बात करें तो ध्यान रखना विश्व उत्पादक, तो ध्यान रखना विश्व में मत्स्य उत्पादन, तो विश्व में अगर मत्स्य उत्पादन की हम बात करें तो देखिएगा चीन का पहला स्थान है, इंडोनेशिया दूसरे स्थान पर है और आपके हमारा भारत इसमें तीसरे स्थान पर है। ये ध्यान रखना है आपके। भारत मछली के उत्पादन में लगातार ग्रोथ कर रहा है, आने वाले समय में आपको दूसरे स्थान पर भी नजर आएगा। अगर हम बात करें विश्व में भारत की भागीदारी कितनी है तो देखिएगा मछली उत्पादन में भारत की भागीदारी 8%, तो ये ध्यान रखना विश्व उत्पादन में, तो ध्यान रखना विश्व उत्पादन में, विश्व उत्पादन में भारत की भागीदारी, भारत की भागीदारी कितनी है? तो भारत की भागीदारी है 8.0%, 8% भागीदारी हमारे देश की है कुल मछली के उत्पादन में। अगर हम बात करें आपके जिसको कहा जाए कि भारत में मछली उत्पादन में अग्रणीय राज्यों की बात करें तो देखिएगा भारत में मछली उत्पादक राज्य 2021-22 के अनुसार जो कि आपके Statistics at a glance fisheries की रिपोर्ट है भारत सरकार की, उसके अनुसार अगर आप यहां देखेंगे तो आपको आंध्र प्रदेश प्रथम स्थान पर दिखेगा। आंध्र प्रदेश के बाद में आपको पश्चिम बंगाल जिसको कह सकते हैं, ये दो वो आपके राज्य है जो अग्रणीय है, ये ध्यान रखना। इसके बाद में आपका कौन? कर्नाटक, कर्नाटक, उड़ीसा और गुजरात, ये पांच अग्रणीय राज्य हैं जो फिशरीज के उत्पादन के लिए जाने जाते हैं, ये ध्यान रखना। आपको पता है कि फिशरीज को एग्रीकल्चर सेगमेंट में, एग्रीकल्चर सेक्टर में काउंट किया जाता है। एग्रीकल्चर आपके एंड एलाइड सेक्टर्स, तो एग्रीकल्चर में से काउंट किया जाता है। तो एग्रीकल्चर की जो टोटल जीडीपी है उसमें फिशरीज का योगदान या कृषि क्षेत्र में फिशरीज का योगदान 6.72% है, ये ध्यान रखना आपको। तो ध्यान रखना, कृषि क्षेत्र में, कृषि क्षेत्र में मछली उत्पादन का, उत्पादन का योगदान तो कितना है? 6.72%। लेकिन अगर हम सीधी बात करें कि भारत की इकोनॉमी में फिशरीज का रोल कितना है, तो भारत की जीडीपी या भारत की अर्थव्यवस्था में, तो ध्यान रखना भारतीय अर्थव्यवस्था में, भारतीय अर्थव्यवस्था में, भारतीय अर्थव्यवस्था में, भारतीय अर्थव्यवस्था में मछली उत्पादन की भागीदारी, तो इसकी जो कुल भागीदारी है वो है 1.1% के, आपके ध्यान रखना 1.1% की भागीदारी है, आपको ये ध्यान रखना है आपको। अगर हम कुल उत्पादन देखें तो ध्यान रखना कुल उत्पादन की अगर हम बात करें कि मछली का कुल उत्पादन आपको कितना देखने को मिलेगा, तो ध्यान रखना एक सौ बासठ, लगभग एक सौ बासठ लाख टन, 162 लाख टन जिसको कह सकते हैं आपको ये देखने को मिलेगा, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है, इसका हमें ध्यान रखना। अगर इसे मिलियन टन में कन्वर्ट करें तो 16.2 कर देना, ये ध्यान रखना मिलियन टन में, ठीक है, 16.2 एमटी। तो ये आपका हो गया, यानी कि भारत की इकोनॉमी में 1.1, एग्रीकल्चर सेक्टर में 6.2, टोटल फिशरीज प्रोडक्शन एक सौ बासठ पॉइंट अड़तालीस या लगभग आप कह सकते हैं कि एक सौ बासठ आपके लाख टन। अगर हम बात करें तो देखिएगा राजस्थान की कुल मछली उत्पादन में भागीदारी, तो ध्यान रखना राजस्थान की जो भागीदारी है, राजस्थान की भागीदारी, तो राजस्थान की भागीदारी कितनी है? जीरो पॉइंट छियासठ। सबसे ज्यादा भागीदारी आपके आंध्र प्रदेश की है फाइव पॉइंट नाइन टू, ये ध्यान रखना। आंध्र प्रदेश के बाद आपके पश्चिम बंगाल की, और राजस्थान की भागीदारी है पॉइंट छियासठ, ये ध्यान रखना है। अगर हम राजस्थान के कुछ प्रमुख जिलों की बात कर ले जो मछली उत्पादन के लिए जाने जाते हैं, तो देखिएगा राजस्थान में जालोर, राजस्थान में अजमेर और उदयपुर, ये ऐसे जिले हैं जहां आपके उदयपुर और एक कोटा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, ये मछली उत्पादन के लिए जाने जाते हैं। भारत में फिशरीज के प्रोडक्शन को बढ़ावा देने के लिए एक योजना भी संचालित है केंद्र सरकार की, और प्रमुख उसका नाम है प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। इसे कहते हैं आपके प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। कब शुरू की गई है? तो ध्यान रखना 10 सितंबर 2020 को आपके ये शुरू की गई थी। कब तक के लिए? तो 2020, 2021 से लेकर के 2024 और 2025 तक। वर्तमान में इसे कब तक के लिए बढ़ा दिया गया? इसे बढ़ाया गया 2026 तक, ये ध्यान रखना। तो ये हमारे world fisheries day के ऊपर क्या है world fisheries day, इससे संबंधित जानकारी थी। जानकारी कैसी लगी जरूर बताइएगा। सभी विद्यार्थियों को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, बेस्ट ऑफ लक।